हलो प्रेंट नमस्ते आज हम बताएंगे कि आपने कोई नया फोन लिया है या कोई पुराना फोन एक्षेंज कर रहे हैं तो अपने जीमेल आइडी को एकाउंट को कैसे रिमूग करते हैं और कैसा नया बनाते हैं आज हम इस वीडियो के माधिम से आपको बताएंगे सबसे पहले आप अपने फॉन के अंदर सेटिंग को उन करेंगे हमारी पास यह जो फॉन है वह सैमसंग का है जे एट आपके अंदर आपके पास जो भी फॉन होगा आप अपने फॉन के अंदर सेटिंग को उन करेंगे सेटिंग को उन करने के बाद आपने तोड़ा उपर की गूगल एकाउंट यह है और आपको सबसे पहले एकाउंट एंड बेकप वाले ऑप्षन पर क्लिक करना है सबसे पर ऊप्षन है एक आउंट उस पर आपको क्लिक करना है कपके आपके सामने जीमेल आइडी आपके खुर जाएगि जैसे इस फोच पर लोब प्र किलिक किशें अब कर दो फिर अपने और स्थे आपने होन के सेटिंग अदर एकाउंट एन वेकाउंट वाले औप्सटोर क्लिक करें है परस्ट नमर को सब्सक्राइब क्लिक कीछे JUL फिर आप अपने जीमेल एकाउंट पर क्लिक करके एकाउंटर आपके वाली zitओं AT अब हम बताएंगे कि आप अपने नए फॉन के अंदर या दूसरे फॉन के अंदर अपने जीमेल आईडी को कैसे ओन करते हैं सबसे पहले अपने गूगल प्ले को इस्टोर को गूगल प्ले स्टोर है उसको ओन कर दीजिए प्ले स्टोर को ओन करेंगे यह थोड़ा टाइम लेगा आपके फोन के अंदर नेट चलता रहना चाहिए यह option खुल गए है साबसे पहले अप अपने इसके अंदर Gmail ID जो है आपकी इसके अंदर लगाईए यह हमारी Gmail ID है हम लगा रहे हैं आप अपने फोन के अंदर अपनी Gmail ID लगाई है और sign in के रिए फिर आपके पासपर्ड मांगेगा आप पासपर्ड एंटर कीजिए जो भी पासपर्ड है आपका आप आराम से एंटर कीजिए फिर next कीजिए यह आपके पासपर्ड Gmail ID एकदम सही है इस परकार से आगे दिखाएगा आपको next पर क्लिक करना है आगे आए अगें पर क्लिक करेंगे इसके बाद जो भी उप्सन आता है आप next करते जाएए यह गूगल सर्वे वाला उप्सन कुल गया है more पर ok कीजिए next पर करेंगे और यह आपका email account आपके phone का अंदर इसी परकार से open हो जाएगा किसी परकार की कोई तकलिब नहीं होगी हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो like करते रहिए share करती रहिए क्योंकि इस channel पर आपको mobile से समधित हर परकार की जानकारी आपको मिलती रहेगी थेंक यू धन्यवाद